तो दोस्तों, आपने कई बार lauki ki sabji बनाई भी होगी और खाई भी होगी, पर lauki ki sabji का नाम सुनते ही सारे घर वाले मुंह बिगाड़ने लगते हैं। तो चलिए आज बनाते हैं बिल्कुल यूनिक स्टाइल में lauki ki sabji. इस सब्जी को बनाने के बाद आप पनीर की सब्जी खाना भूल जाएंगे। Namaskar doston, Mamta ki Rasoi में आपका स्वागत है। मैं ममता दुबे आज बनाने जा रही हूँ lauki ki sabji. मेरी ये रेसिपी पसंद आए तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन जरूर प्रेस कीजिएगा। इस सब्जी को बनाने के लिए दोस्तों सबसे पहले मैंने ली है यहाँ पे लौकी। आपके यहाँ लौकी को क्या बोलते हैं? हमारे यहाँ तो इसे लौकी ही बोलते हैं, कहीं-कहीं इसे दूधी बोलते हैं, लौका बोलते हैं। और ये देखिए यहाँ पे इस तरीके से मैंने लौकी को अच्छे से छील लिया है और इस तरीके से रफली कट कर लेंगे। ये देखिए, क्योंकि हमें लौकी को पीसना है इसलिए आपको कट करने में बहुत महीन कट करने की जरूरत नहीं है। इसी तरीके से सारी लौकी को हम कट करेंगे, आप देख पा रहे होंगे। Lauki ki sabji इस तरीके से बनाएंगे तो बच्चे भी मांग मांग के खाएंगे। तो चलिए इस तरीके से सारी लौकी को कर लिया है हमने कट। और लौकी थोड़ी सी बड़े साइज की थी और ज्यादा थी तो मैंने लौकी का एक भाग यानी एक टुकड़ा उठा के रख दिया है। उसे हम किसी दूसरी रेसिपी में या फिर किसी दाल में डाल के बना लेंगे। और यहाँ पे सारी लौकी को हमने इस तरीके से कट कर दिया है। ये देखिए, इसे हम रख देंगे एक साइड में। अब एक मिक्सिंग बाउल लेंगे और उसमें ये जो कटी हुई लौकी है उसे डाल देंगे। अब चलते हैं मिक्सर जार लेते हैं और मिक्सर जार में इस लौकी को डाल देते हैं। और दोस्तों यहाँ पे कुछ भी इसमें डालने की जरूरत नहीं है, पानी भी नहीं मिलाना है। लौकी में ढेर सारा पानी होता है। थोड़ा सा रुक रुक के पीसिएगा और लौकी को एकदम महीन पीसिएगा, जैसा कि मैंने पीसा है। आप देख पा रहे होंगे लौकी को मैंने एकदम महीन पीसा है। अब इसमें डालेंगे थोड़ी सी दही, एक से दो चम्मच डाल दीजिएगा। उसके बाद डालेंगे चावल का आटा। ये देखिए चावल का आटा इस तरीके से थोड़ा-थोड़ा डालते जाइएगा और मिलाते जाइएगा। और दोस्तों एक बात का ध्यान रखिएगा कि चावल का आटा आप अच्छे से डालिएगा, ज्यादा डालिएगा नहीं तो ये गीला रह जाएगा पकने के बाद भी। तो ये देखिए मैं इस तरीके से अच्छे से मिला रही हूँ और चावल का आटा थोड़ा-थोड़ा करके डालते जा रही हूँ। ये देखिए जब तक कि ये अच्छा सूख ना जाए थोड़ा सा ज्यादा, तब तक आप इस तरीके से चावल का आटा डालते रहिए और इस तरीके से मिलाते रहिए। तो ये देखिए अब हमने लगभग आधा कप से थोड़ा ज्यादा ही चावल का आटा इसमें मिक्स कर दिया है। तो अब हम डालेंगे इसमें थोड़ा सा मीठा सोडा। मीठा सोडा डाल के भी हम इसे अच्छे से इस तरीके से मिला लेंगे, एक साइड से ही मिलाएंगे। ये देखिए और अब एक प्लेट लेंगे। प्लेट को हमने पहले से ही तेल से ग्रीस कर रखा है, उस पे इस बैटर को डाल देंगे और ये देखिए इसे फैला देंगे थोड़ा इस तरीके से, ऊपर से चिकना कर लेंगे। ये देखिए यहाँ पे हमने चिकना भी कर लिया है और फैला भी दिया है। अब इसे 20 मिनट तक पकाना है हमें। तो चलिए चलते हैं गैस की तरफ और इसे 20 मिनट तक रख के भाप पे पकाएंगे। गैस पे मैंने पहले ही डेढ़ गिलास पानी रख रखा है, ये देखिए यहाँ पे रख दिया है। अब इसमें इस तरीके का एक प्लेट डाल देंगे, कटोरी डाल देंगे या फिर आपके पास स्ट्रेनर है तो उसे भी डाल सकते हैं। अब यहाँ पे मैंने तीन टमाटर लिए हैं, उसे भी हम यहाँ पे डाल देंगे। तीन प्याज है छोटे साइज की, उसे भी इस तरीके से दो दो भाग में कट कर लिया है और प्याज को भी हम इसमें डाल देंगे। अब हमने लिया है यहाँ पे लहसुन की कलियां तीन, थोड़ी सी हरी मिर्च ले ली है। अब डालेंगे थोड़े से सूखे मसाले, तो उसमें मैंने लौंग, काली मिर्च और दालचीनी स्टिक डाली है। अब इन सारी चीजों को एक साथ हम डाल के पका लेंगे। उधर हमारा ये जो लौकी का पेस्ट है ये भी पक जाएगा और साथ में ये सारी सब्जियां जो हमने डाली हैं ये भी पक के रेडी हो जाएंगी। तो ये देखिए दोस्तों, यहाँ पे आप देख पा रहे होंगे पानी भी लगभग सूख चुका है। तो मीडियम फ्लेम पे हमने पकाया है और ये देखिए सारी सब्जियां भी पक गई हैं और जो हमने पेस्ट डाला था वो भी अच्छे से पक के तैयार हो गया है। अब हम इस कटोरी को निकाल लेंगे और इसमें से सारी चीजें इस तरीके से निकाल के रख लेंगे। अगर लौकी को पकाने के बाद भी इसमें पानी बच जाता है तो आप सब्जियों को निकाल के उस पानी को रख सकते हैं। उस पानी को आप सब्जी में, जब हम सब्जी की ग्रेवी बनाते हैं तो उसके बाद यूज कर सकते हैं। यहाँ पे देखिए कढ़ाई को दोबारा से मैंने धो के रख लिया है और इसमें डाल दिया है दो चम्मच ऑयल बड़े चम्मच से, थोड़ा सा हींग, थोड़ा सा जीरा और जैसे ही हींग जीरा चटकने लगेगा एक डेढ़ चम्मच हम डालेंगे कश्मीरी लाल मिर्च, इससे कलर बहुत प्यारा आता है। गैस की फ्लेम को बिल्कुल लो कर लीजिएगा। थोड़ा सा डालेंगे हल्दी पाउडर, थोड़ा सा धनिया पाउडर, लगभग एक चम्मच के करीब मैंने भर के धनिया पाउडर डाला है। उसके बाद हम डालेंगे थोड़ा सा गरम मसाला पाउडर और सारे मसालों को बस एक बार इस तरीके से चलाएंगे। गैस की फ्लेम को लो कर लीजिएगा, नहीं तो मसाले जल जाएंगे। अब जो हमने मसाले इसमें से जो सब्जियां यानी प्याज और टमाटर सारी मसाले निकाले थे उसे हमने अच्छे से मिक्सर में ठंडा होने के बाद पीस लिया है, उसे भी इसमें डाल दिया है। उसे डाल के अच्छे से मिक्स करेंगे। आप देख पा रहे होंगे इस तरीके से। अब थोड़ा सा नमक डालेंगे। वो जो सारे मसाले थे, खड़े मसाले, वो सारे अच्छे से पके हुए हैं। तो ये देखिए नमक डाल के अच्छे से चलाएंगे और इसे ढक देंगे। ढक के थोड़ी देर तक मीडियम फ्लेम पे पकने देंगे। और ये देखिए मसालों से तेल बिल्कुल अलग होने लगा है दोस्तों। आप देख पा रहे होंगे मसाले बहुत अच्छे से पक के हो गए हैं तैयार। तो अब हम इसमें डालेंगे थोड़ा सा दही। तो यहाँ पे बड़े चम्मच से एक चम्मच दही डाला है मैंने। इसका टेस्ट बहुत ही अच्छा हो जाता है दही डालने से। दही खट्टी बिल्कुल मत लीजिएगा। इस तरीके से दही डाल के अच्छे से हम मिक्स करेंगे। आप देख पा रहे होंगे दही डालने के बाद मैं बहुत अच्छे से इसे चलाते रह रही हूँ और मिक्स कर रही हूँ। ये देखिए इस तरीके से।
अब इसे अच्छे से मिक्स करने के बाद लो फ्लेम पे ढक के दो मिनट तक पकाएँगे और दही भी हमारी अच्छे से पक गई है, मसाले से तेल एकदम से अलग होने लगा है। ये देखिए, तो अब हम डालेंगे ग्रेवी के लिए पानी। और यहाँ पे आपको बहुत पतली ग्रेवी नहीं बनानी है इसकी, मीडियम ही बनाइएगा। अब इसे ढक के पकने देते हैं मीडियम फ्लेम पे, तब तक हम चेक कर लेते हैं इसे। तो मैंने इसे निकाल के थोड़ी देर के लिए फ्रिज में रख दिया था। फ्रिज में रखने की वजह से जल्दी ये सूख गए हैं और आप फ्रिज में रखेंगे तो ये आसानी से कटने लगेंगे। ये देखिए, ये आसानी से कट रहे हैं और टाइट हो चुके हैं और बस हमें इसी तरीके का इसे बनाना है। और ये देखिए, इस तरीके से निकाल लेंगे। ये देखिए, इस तरीके से जैसे पनीर के पीस तैयार होते हैं उसी तरीके से ये पीस तैयार हो जाएँगे। ये देखिए, पनीर की तरह एकदम से तैयार हो गए हैं इसके पीस। अब हम ढक्कन हटाएँगे और जो हमने लौकी का पनीर बनाया है उसे कट किया है उसे हम इसमें डाल देंगे। बहुत पहले से उसे मत डालिएगा, नहीं तो इसमें गल जाएगा। जब आपको उतारना हो तो उसके बस दो मिनट पहले इसे डालिएगा और इसे हल्के हाथों से चला दीजिएगा। अब ढक के सब्जी को थोड़ी देर तक अच्छे से पकाइएगा और बस एक से दो मिनट के बाद ही आप इसे उतार लीजिएगा। गैस की फ्लेम को बंद कर लीजिएगा। तो यहाँ पे आप देख पा रहे होंगे सब्जी अच्छे से पक चुकी है और अब हम डालेंगे थोड़ा सा धनिया और फिर इस गर्मा गर्म लजीज सी सब्जी को करेंगे सर्व। तो ये देखिए, आपको देख के ही मुंह में पानी आ रहा होगा। ये पनीर की सब्जी बहुत ही स्वादिष्ट लगती है, आप इसे जरूर बनाइएगा। ये देखिए, मैं यहाँ पे सर्व कर ले रही हूँ। पूड़ी, पराठे या फिर चपाती, चावल के साथ भी ये सब्जी बहुत अच्छी जाती है। और जो लोग लौकी नहीं भी खाते हैं ना, वो इस सब्जी को मांग मांग के खाएंगे। तो मेरी ये lauki ki sabji की रेसिपी आपको कैसी लगी मुझे बताइएगा और पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। बाय बाय दोस्तों।